हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स देखो आज मैं आपको यह बहुती सिंपल सा इजी सा डिजाइन बनाना बताऊंगी दो सलाईयों का टूरों में यह डिजाइन कम्प्लीट होता है फ्रेंड्स और इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें चेहिए थ्री के मल अल्टी तरब से डिजाइन स्टार्ट करेंगे देखिए इस पर मैंने 14 फंदे डाले है तीन की हिसाब से हमने फंदे रखने है और दो फंदे हमने एज के लिए रखने है तो फिर चलो शुरू करते हैं प्रेंड्स यह डिजाइन हमारा उल्टी तरब से यानि कि बैक स्टार्ट होगा देखिए कैसे बुपनी है फिर्स्ट रो फैस्ट रो बैक साइड ध्यान से देखिए गार पहला फंदा हम परल वाइच चलो फिर तरह से ध्यान से देखिएगा केवल के बिजाइन है पहलाफ दाऊ liberty हमने करने एसे ही सीक्राइब यह इन प्म आब एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे देखिए एक बार हम धागा इस तरह से लपेटेंगे और इसके बाद एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे देखिए पहला फंदा हमने एज वाला फंदा हमने देखिए यहां पर स्लिप किया फिर धागा लपेटा एक उल्टा बुना फिर दागा लपेटा एक फंदा उल्टा आप यह मत सोचिएगा कि इसमें धागा जादा लगेगा देखिए इसमें धागा कुछ भी जादा नहीं लगता है यह देखे एक फंदा बुना है हमने उल्टा और एक फंदा लपेटना है पूरी रोह हमने इसी तरह से बुननी है देखे एक बार लपेटा एक बार उल्टा बुना ध्यान रखेगा यह दिजाइन हमारा बैक साइड से उल्टी तरप से usable start होगा दो सलायों में डिजाइन पूरा हो जाता है देखिए अब हमारा लास्ट का फंदा बचा फिर से हम लपेटेंगे और लास्ट के फंदे को हमने उल्टा बुनना है इस तरह से हमारी फर्स्ट ड्रो ओवर हो अब देखिए बैक साइड हमने बुन दिया सीधी तरफ राइट है कि इसको को मुझे ओта देंगे नीछे गिरा देंगे जो फंदा हमने उल्टा बुना यह इसे हमने इस तरह से इस वालपेटा था उसे गिराएंगे, फंदे को हम सलाई पे लेंगे, तीसरे धागे को भी हम नीचे गिराएंगे, और तीसरा फंदा, देखिअ तीन फंदे हमने इस तरह से लेने हैं, इन When the first 1st वाला फंदा है, इसे हमने देखिए, इस तरह से पहले नमर के फंदे को हमने इन दोनों फंदों के उपर से लेना है, लेकिन इसे हम ऐसे ही रखेंगे, और इन दो फंदों को भी हमने इसी सलायप athletes करना है देखिए इस तरह से अब हम इन तीनों फंदों को बुनेंगे बैक लूप से देखिए बैक साइड से पीछे से हमने इसे बुनना है सीधा इस तरह से एक फंदा ये हो गया अब इस फंदे को बुनेंगे बैक लूप से ही बुनने है तीनों फंदे पीछे की तरफ से या निकी यह देखिए इस तरह से हमने इने बुन देना है देखिए फिर से हमारा देखिए तीन फंदे हमने इस सलाई पे लेने है और तीन धागे जो लपेटे वे इन्हें हमने उतारना है यह उतारा एक फंदा सलाई पे लिया फिर यह जाली उतारी फिर यह फंदा सलाई पे लिया फ पर से लेते वे इस सलाई पर रखना हैँ अब हमने इन दोनों हनों पन्दों को भी किसा पर ले ले लेना है इस तरह से आप इन तीनों फन्दों को हमने बैक लूप से बुल ना है देखिए एक दो और ये तीन देखिए ये डिजाइन हमारा दिखने लग गया है फिर से जाली हमने नीचे गिरानी है फंदे को सलाई पे लेना है इस जाली को हमने नीचे गिराना है दो फंदे हो गए फिर से जाली नीचे गिराई और ये तीन फंदा फिर देखिए फिर्स टमबर के फंदे को हमने इस तरह से लेना है देखिए ऐसे अब इन तोनों फंदों को भी लेना है अब तीनों फंदों को बैक लूप से बुनना है देखिए एक दो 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 और ये तीन फिर से देखिए डिजाईन आगया तीन फंदों का इसे हम नीचे गिराएंगे इस फंदे को हम सलाई पे लेंगे جाली को कúlt लों गीराएंगे फंदे को सलाइपे लेंगे जाली को नीचे गिराएंगे पंदे किनारे पर भी हमारी एक जायली बरस ती हिसे भी हम नीचे गिराएंगे फिरThe पहले नमबर के फंदे को लेना है इस तरह से फिर वापस इन दोनों फंदों को भी लेना है अब एक हेक करके हमने भैक सायट से बैक लूब से इसे मून ON हर Gibbs कि दो और टीन हीनारे का फंदा हम सीधा बुणेंगे अन्हींटी और को हमने बार-बार रिपीति करना है देखिए बहुत ही प्यारा डिजाइन है आप ज़रूर ट्राइ करेगा देखिए अगर हम इन टूरों को बार बार रिपीट करते भी जाएंगे तो हमारा डिजाइन देखिए इस तरह से कुछ दिखेगा देखिए बहुत ही प्यारा डिजाइन है यह देखिए सकी बैक जाली वाला डिजाइन बहुत ही जल्दी जल्दी बनके तियार होता है आप जरूर ट्राइए करेगा तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को थैंक यू फॉर वाचिंग बापा झाली गयार आपको पसक्राइब करें लाइब करें जियार से एक उन Palikा है अज बहुत है को देता है लाइब से ओğो याल मेरी आपको एकरें हैंक यू भाईट